शिरी गुरु चरन सरोज रजे निजे मन मकुट सुधार वर नौरग वर विमल जस जो दायक फल चार बुद्धि ही नितनु जानी के शुमराँ पवन कुमार बल बुद्धि विद्या देव मुही हर हो कले से विकार मेरी चैनल को आप चुरूर सब्क्राइब करें ताकि मैं आगे बढ़ सकूं और आप लोगों को कुछ गीत के माध्यम से कुछ मोटिवेशन के माध्यम से कह सकूं तो आती है प्रसंग चिंता से चतुराई घटे और दुख से घटे सरीर पाप से लचमी घटे कह गए संत कभी जो पुराने संत हैं जो पूर्वच के संत हैं उसने ऐसी वैसी नहीं लिखा है उसने सत्के बातों को ध्यान देते हुए कहा है चिंता से हकीकत में अगर चिंता हो जाए तो उनके बुद्धी काम नहीं आती और फिर बुद्धी काम नहीं आती तो इस शरीर में दुखा आ जाता है धर्दा आ जाता है और जो लोग पाप करते हैं जो पापी हैं उनके पास कभी भी लच्मी नहीं आती तो बुजुर्गों ने जो कहा है पूराने संतों ने कहा है रिशी महात्मा ने कहा है वो सत्य बात है लेकिन मैं आज कल देख रहा हूं कि संत संत जखड़ा हो रहे हैं वो कह रहे हैं कि यह ऐसा है वो कह रहे हैं वो ऐसा है अरे भाई ज्यान की मार्ग में जैसे भी आप दिश्टांत दें उसने अपना दिश्टांत उस तरीके से दिया है उसने उस तरीके से दिया है तो आप संत होके विरूत करते हैं एक दूसरे का एक समस्य परे कि अर्य गारे पुस्तकों में लीखा है ग्रंथ में लीखा है ठीज है कि ग्रंथ को किस ने लीखा है कैंगन को आप ने ही लिखे हैं हमारे पूरवजो कि महात्माğa pace लिखे हैं संत ने लिखे भगवान ले लिखे हैं इसका मतलब क्या कि हम जगड़ा हों कि उसने ऐसा लिखा है उसने ऐसा लिखा है जब हम संत ही लोग रिशीत पस्वी ही लोग एक नहीं होंगे एक मार्ग पे नहीं चलेंगे तो कौन कर तब यह कपालन करेगा मैं चिला रहा हूँ, ऐसा लग रहा है आपको, मैं हिर्दै से गदगद हूँ, इस प्रकार से वाणी दीचिए ना, लोगों को समझ में आया आप अपनी समझ रखिए, आप अपनी समझ रखिए, मैंने उस दिन देखा टीवी में, कि अरुदी जी कुछ कह रहे हैं, गुरु अपने से कुछ नहीं होता, हमारे देश को कैसे आगे बढ़ा जाए, और हम लोग कैसे निर्वहन करेंगे विश्व के लिए, कल्यान के लिए, अपने घाओं के लिए, अपनी परिवार के लिए, समस्त जीव जन्तू के लिए, इस में कहां से आ जाता है कोई ब्रामान, कोई बहुत, हरी मानव है कहां इस्तिरी अर्पुरू सब एक आत्मा है, परमात्मा है, आत्मा ही तो परमात्मा है, परमात्मा में ज्यादा घुलनसील होते हैं, ज्यादा से ज्यादा आत्मा होती है, तब ही न वो परमात्मा कहलाता है, न आप परमात्मा के पास जा रहा है न वो जा रहा है न कोई जा रहा है अगर नहीं जाएंगे उसके पास तो कहां से भविशनीर्धारित होगा भाई अभी इतना आपा धापी मचा हुआ है प्रदूसन फैला हुआ है इसको कैसे सांध करोगे प्रदूसन को हटाना पड़ेगा ब्रिक्ष लगाना पड़ेगा ज हमारे संत लोग लगे हुए हैं तो एक दो संत को लगे रहने में क्या अपत्ती है आप मुसल्मान संत हैं आप क्रिश्चन संत हैं आप बहुद संत हैं आप हिंदू संत है अरे सभी लोग तो संत होना संत की वानी मिठास होनी चाहिए और हम जैसे लोग तो कड़वा बोलते हैं देख रहे हैं आज मन की मेरी उमंग जाग गई कि मैं भी कुछ कहूं अगर पसंद आये तो मेरे चैनल को जे एल टोडर टोडर को जरूर सब्क्राइब कीजिए क्योंकि मैं भी लाल्ची बनने लगा हूं सब्क्राइब नहीं हो रहा है अरे धन किसको नहीं चाहिए लेकिन धन किस काम की जब उप्योग ना आए उस धन की क्या कीमत आज कड़ोर रुपए संपति लेके बैठेव क्या काम का अरे कुछ कर्म करो कुछ धर्म करो कुछ क्यान करो कुछ वान करो धन ही सब कुछ है क्या ऐसा नहीं है करतव्य सब कुछ है हमें करतव्य का निर्वहन करना चाहिए हम लोग मांगते हैं सरकार से यह चाहिए वह चाहिए क्या देते हैं आप यह देखिए लेकिन धन के अलावा भी हम बहुत कुछ दे सकते हैं बहुत कुछ दे सकते हैं भाई कोई ज्यान देख सकता है, कोई इसकुल में पढ़ा सकता है, कोई वज्यानिक बन सकता है, इस देश को ही क्या विश्व को सम्हाल सकते हैं, लेकिन इसके लिए अपने घर को सम्हालना जरूरी है, अपने आपके संतों को सम्हालना जरूरी है, अपने आपको सम्हालना जरूरी आप ही नहीं समझेंगे, क्या समझालेंगे किसी की? अच्छा, फिर कहता हूं, मैं मेरे चैनल को जरूर सब्क्राइब करें, लाइक करें, पसंद आए तो, इसलिए मैं आया हूं, अपने स्वार्थे के लिए, अपने स्वार्थे के लिए, नहीं, परिहित के लिए काम करना प कि दूसरों को दूसरे क्या है भई वो तो अपने ही इस अंसार में जितने ही पशु पक्षी जीव जन्ति आदमी जान deepest सब सक्थु अपने कौन इसका सब भगवाण के है ना प्रभू के हैं आतमा करते हैं पर्मात्म के हैं कौन किसını का नहीं है अरह कोई खष्टी में बैड़ साथ तो राजा दर्ती आ बैड प्रजा बन जाता है प्रजária राजा नौकर चाकर दाक्टर इंजिनियर सब को एक साथ रहना है एक दूसरे के बिना किसी का हित होने वाला नहीं है जहां गलत होती है वहां सिकायत करो तो बस मांगते हैं यह करो वो करो आप ही तो देने वाले हैं ना आप ही ने तो चुनाओं में किसी को बैठाए हैं ना आप ही ने तो राजा बनाए ना उनके बातों क उनके कानुन को आपको मानना चाहिए हमको मानना चाहिए अगर हम ही लोग ऐसे नहीं मानेंगे अपने कर्तब्यों का पालन नहीं करेंगे तो कौन करेगा बताओ अब कह रहे हैं कि विस्वग्रु हो जाएगा तो विस्वग्रु ऐसी में नहीं होगा भाई पहुत कुछ खोन करना पड़ेगा जैसे सरोवर बांध है बनाना पड़ेगा अम्री सरोवर बनाना पड़ेगा प्रधान मतलिक कहते हैं अम्री सरोवर बना रहे हैं वो बना रहे हैं अपना काम में लगा हुआ है आप भी कुछ करिए उनको देखिए बन रहा है कि नहीं बन रहा है तो आप भी सा भागी हैं उस राजा के साथ इसको आपने चूने हैं और आप ही लोग विरोध करते हैं दीजिए दीजिए अरे भाई आप देखिए तो देखें अपने कर्टब्य को तो निभाएं भेस्ता चारी मस्ता चारी सब चला जाएगा अरे धन का क्या है समझाई ये धन रहने से क्या होगा कुछ दीं चलेगा जीबी तिरह हो गए तो करोगे कुछ और मरने के बाद क्या काम आएगा खाखाएगी धन तुम्हारा नाम रह जाएगा नाम और तुम्हारी बाणी रह जाएगा इस संसार में उस बाणी को रखने के लिए परिहित का काम करना पड़ेगा अपने कर्तब भी को नहीं भाना पड़ेगा तो जै भारत जै हिंद जे हिंदुस्तान, रिभारत मातक को प्रणाम, आप सभी को प्रणाम, बारम बार प्रणाम, हच्यार बार प्रणाम, सहस्त्र बार प्रणाम, ठीक है, प्रणाम.